आप सबका एक बार फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है आपके अपने चैनल JMT Shimla में। तो गाइस, बहुत दिन से मुझे कमेंट लोग कर रहे थे कि आप क्या करते हो, आपने अपनी खेती बाड़ी में क्या लगाया है, इस तरह से कमेंट काफ़ी लोग कर रहे थे। तो मैंने सोचा आप सबको एक वीडियो इस तरह की बनाऊं। तो गाइस, मैंने आपको इस वीडियो में आज मैं बताऊंगा कि मैंने अपने खेतों में क्या-क्या laga rakha hai और साथ में हमने थोड़े फ्रूट्स के प्लांट्स भी लगाए हैं अपने 2-3 साल पहले। कईयों में सैंपल आ गया है, एप्पल, एप्रिकॉट, इस तरह से एक एक करके आप सबको मैं वो बताऊंगा। तो गाइस, करते हैं वीडियो को शुरू। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हो। तो गाइस, सबसे पहले आपको ये जो प्लांट दिखाई दे रहा है, ये प्लांट आपका है शक्करपारा इसे कहते हैं। एप्रिकॉट की तरह होता है लेकिन ये वाइट होती है बिल्कुल। एप्रिकॉट आपकी पीले कलर में रहेगी, ये वाइट तरह का होता है शक्करपारा, और मीठा एप्रिकॉट से ज़्यादा रहता है ये प्लांट आपका। अभी मुझे इसे लगाए हुए 3 साल हो गए हैं और ये आप देख रहे हो तो इसमें हल्की हल्की आपकी शक्करपारा लगे भी है अभी बीच बीच में थोड़े से, ये आप देखिए इस तरह से। अभी अब नेक्स्ट चलते हैं गाइस। तो नेक्स्ट आपको मैं दिखाता हूँ, ये हमारा, ये आप देख सकते हो जैसा कि ये आपका अनार का पौधा है। इसमें पिछले साल भी आपके 3-4 पीस लगे थे, अभी 2.5-3 साल का पौधा ये है और इस साल इसमें अभी अच्छे लग रहे हैं। प्लांट थोड़ा छोटा है, बीच में इसकी ग्रोथ थोड़ी रुक गई थी लेकिन अब थोड़ी ग्रोथ ले रहा है पौधा दोबारा। तो ये एप्पल का प्लांट है, ये 4 साल का पौधा है अभी, और पिछले साल भी इस पे सैंपल के 2-3 पीस एप्पल के लगे थे, इस साल थोड़े ज़्यादा लगे हैं। आपको मैं दिखा दूं तो ये रहे गाइस, इस बार ये हमारा लो हाइट में वाला प्लांट है, क्योंकि लो हाइट्स आती है हमारी यहाँ पे। लो हाइट्स का ये गेल गाला प्लांट है आपका। और ये आप सामने देख रहे हो, ये है एप्रिकॉट का प्लांट। इसको भी अभी चौथा साल लगा है, 3 साल कंप्लीट हो गए हैं। और इसमें भी पिछले ईयर भी सैंपल आया था, इस साल भी आप देखिए तो बहुत ही ज़बरदस्त हेल्थी फ्रूट लगा है। हाँ फ्रेंड्स, इतना ज़रूर है जो ये बारिश अभी हुई है इससे इसमें थोड़ा रस और साइज़ थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा, अदरवाइज़ थोड़ी साइज़ की दिक्कत रहनी थी, और मतलब क्योंकि पहले बारिश बहुत कम हुई थी उसी हिसाब।
और इसके बाद आपको मैं बताऊं तो ये है फ्रेंड्स हमारा परसीमल जिसे कहते हैं, रामफल भी कुछ लोग कह देते हैं, जापानी फल भी कहते हैं। ये अभी ये भी अपना थ्री ईयर कंप्लीट कर चुका है और फोर्थ ईयर इसे स्टार्ट हुआ है, लेकिन सैंपल इस पर पिछली ईयर आना था, लेकिन वो इसके ड्रॉप हो गए थे, जो इस पर फूल आया था वो ड्रॉप कर गया था। लेकिन इस ईयर अब देखते हैं कि इसमें फूल आता है, सैंपल आता है कि नहीं। पहले टू ईयर में तो काफ़ी छोटा ये प्लांट रह गया था, ग्रोथ कम कर रहा था। अब ये टू ईयर में काफ़ी ग्रोथ इसने ले रखी है। अब इस ईयर देखते हैं। का पेड़ है रेड ब्यूट, न्यू एक वैरायटी आई है, उसका प्लांट हमने लगाया है रेड ब्यूट। अभी ये टू ईयर का हुआ है, ये रेड ब्यूट पलम है, लेकिन इस पर थोड़े ये थोड़े इसके पत्ते जो आप देख रहे हो थोड़े इकट्ठे इकट्ठे इसके पत्ते हो रहे हैं। इसके लिए कोई दवाई दुई का छिड़काव इस पर करना पड़ेगा, उसके बारे में किसी से राय लेनी पड़ेगी क्योंकि मुझे इसका आइडिया नहीं है। और ये है हमारा पियर का प्लांट। और ये आपको मैं बताता हूँ तो ये जो इसको हमने ग्राफ्ट किया है, कैंथ का एक पेड़ होता है उस पर इसको ग्राफ्ट किया जाता है। आप सबको, काफ़ी लोगों को इस बारे में पता होगा पहले से ही, जो नए लोग हैं उनको मैं बता दूं तो ये आपका जो नीचे से पेड़ आ रहा है ये वाला, ये आपका कैंथ का है और इस पॉइंट पे इसको हमने ग्राफ्ट किया है। ये देखिए आप, इसको यहाँ से ग्राफ्ट किया है, इस पे कलम लगाई है पियर की, फिर ये इस तरह से प्लांट आपका तैयार हुआ है। एक हमारी लोकल पियर आती है नाशपाती, जो लोकल होती है, गोल तरह की, गोला नाशपाती उसको कहते हैं। ये आपकी दूसरी तरह की इसको नाशपाती होती है। और ये हमने कुछ थोड़े से प्याज भी अपने लगाए हैं, अपने गुजारे लायक कुछ भी जो निकल जाए। अभी थोड़े से बड़े हुए हैं, अभी इसको कम से कम कोई बीस पच्चीस दिन बाद ये तैयार हो जाएंगे आपके। लहसुन और प्याज थोड़े साथ साथ में तैयार होते हैं। ये हमारे लहसुन का खेत है, इस पे पूरे खेत पे हमने लहसुन लगाए हैं। गाइस एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आप किसी को इस बारे में पता हो तो ये जो आप देख रहे हो लहसुन, ये वाले कुछ बीस पच्चीस दिन में अचानक ही एकदम से सूख गए कुछ, और आप आगे देखिए तो आगे बिल्कुल अभी हरे हैं, ये अचानक से सूख गए। और इसको जब निकाल के हमने देखा तो इसके अंदर भी गाइस इस तरह का है, देखिए ये कुछ ख़राब सा हो गया अंदर, खुद ही गलना शुरू हो गया, कुछ गीला गीला सा है।
आप ये देखिए, ये हमारा लोकल ब्रीड है, हमारा जो पहाड़ी लहसुन होता है। और ये इसकी बात करें तो काफ़ी ही खाने के लिए बहुत ही हेल्दी और काफ़ी इसके हेल्थ के बेनिफिट है। और जो हमारा इसमें गाइस हमारे सेंटर पॉइंट जो इसका होता है इस तरह से, जैसे ये आप ये आप देख रहे हो, ये वो लहसुन है जो इसमें बीच में तैयार होता है इस तरह से। ये ये आपका गठिया, ये हमारे जो लोकल ब्रीड होता है हमारा, उसमें ये इस पॉइंट पे लगता है। और बाकी नीचे तो आप इसमें देखोगे तो नीचे तो लहसुन ये लगा ही है आपका, ये देखिए नीचे तो लगा है, लेकिन ये साथ में जो आप देख रहे हो ये वाला, ये वो गठिया रोग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है काफ़ी, जिससे कि आपको उस रोग में काफ़ी फ़ायदा मिलता है उन जिनको उस तरह की प्रॉब्लम गठिए की होती है। तो गाइज़ ये था हमारा आज का सफ़र, क्योंकि काफ़ी से लोग कमेंट कर रहे थे कि आपने अपने खेतों में क्या लगा रखा है, कौन से फ्रूट्स के आपके पौधे आपने लगा रखे हैं। तो मैंने सोचा, मैं बहुत दिन से सोच रहा था कि आप सबके लिए एक वीडियो बनाऊं कि मेरे खेतों में क्या-क्या मैंने लगाया है और कौन-कौन से फ्रूट्स के पौधे मैंने लगाए हैं। तो आप सबको मैंने दिखाया, आशा करता हूं कि आप सबको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चैनल पे अगर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पे कीजिएगा, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो गाइज़ मिलते हैं किसी और एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye. Video देखने के लिए आप सबका थैंक यू.